उसका मैं कुछ कहा नहीं सकती क्योंकि अभी मेरी तबिट ठीक होना स्टार्ट हुई है इतने टाइम बाद मतलब ड्रिफ्स खतम हुई है तो कवर कर रही हूँ बट मेरे अंदर वीक्नेस है हाई गाईज जैसा कि आपने देखा है कि सुर्वी राठोर ने बोला है कि अभी मेरी पूरी तरह से तबिए ठीक नहीं हुई है इसलिए मैं अभी कोई वीडियो नहीं बना सकती हूँ वीक्नेस काफी ज्यादा फील हो रही है मुझे अभी भी सुर्वी राठोर के इस वीडियो के रिपलाई पे एक हरसिता ने जवाब दिया है कि आ करें तब यह ठीक नहीं है तो नाचें क्या पागल कहें कि सुर्वी राठोर ने हरसिता को बहुत ही प्यार से रिपलाई दिया है बहन कोई जलन की दवई नहीं होती है अगर होती है तो सुबह साम लिया करो तो गाइस सुर्वी राठोर ने अपने हैटर फैंस को भी बहुत ही प्यार से रिपलाई दिया है तो गाइस ये बात तो हम सबकों मालुम है कि कहीं नहीं हर किसी के हैटर फैंस होते ही हैं सोसल मीडिया पे लेकिन इतने जादा हैटर फैंस भी होते हैं क्या सूरवी राटोर से कोई इतनी भी ज़्यादा जलन रख सकता है सुर्भी राठोर के चाहने वाले भी बहुत ज़्यादा है आप सभी को मालू है कि सुर्भी राठोर की पिसले कुछ दिनों में बहुत ज़्यादा तबियत खराब थी वहीं guys हम बात करें मौक नारंगी तो मौक नारंग जो है अपनी ममी के साथ में डिनर करता हुआ नजर आया है हो सकता है कि मौक नारंग जो है अपने गाह में इजहार गया हुआ है और अपनी ममी पापा के साथ टाइम स्पेंट करता हुआ नजर आया है क्या सच में सुर्वी राठोट गलत है आप लोग अपना-पना ओपीनियन जरूर सेर करें गाइस इसके अलब अगर आप लोगों को यह अपडेट अच्छे लगी है तो वीडियो को लाइक करें शेर करें कमेंट करें थैंक यू सो मच माई यूटूब फैमली